Supply Zone की ताकत कैसे पहचाने? आईए जानते हैं, अब ट्रेंड के बाद resistance के पास आकर अगर candle बिना कोई विक बनाते हुए, price ज्यादा टाइम तक retracement लेती है, तो ये weak supply zone है. नेक्स्ट अगर resistance के पास फर्स्ट candle कम लंबी विक के साथ price धीरे धीरे नीचे आती है, तो ये एक standard supply zone होता है. नेक्स्ट और अगर resistance के पास candle लंबी विक के साथ बड़ी बड़ी red candle बनाते हुए तेजी से नीचे आती है, तो ये एक strong rejection zone का signal होता है. धन्यवाद.